मद्ध प्रदेश में बढ़ती महंगाई पर कॉंग्रेस ने प्रदर्शन शुरू कर दिया है वहीं इसके बाद राजधानी बोपाल में PCC चीफ और पूर्व मुक्मंतरी कमल नाथ ने मीडिया से चर्चा की उन्होंने कहा कि जब तक उतर प्रदेश के चुनाव नहीं हुए थे तब तक डीजल पैटरोल और गैस के दाम इस्थिर रहे चुनाव के तुरंत बाद कीमते बढ़ा दी गई चुनावी मोड में आना भारती जन्यता पार्टी का काम है कॉंग्रेस पार्टी हमेशा अपने कारकरताओं से और जन्यता से जुड़ी रहती है इसके अलावत सिंधिया को बीजेपी का मुखमंतरी चेहरा बनाया जाने के सवाल पर कमलनाथ बोले की पिछले लोगसवा चुनाव में गुना ने दिखा दिया था की चुनावती कितनी मजबूत है साथी शुवरा सिंग चौहान के बुल्डोजर मामा बन जाने की सवाल पर कहा की उन्होंने माफिया के खिलाफ बुल्डोजर चलाया था शुवरा सिंग चौहान कौंग्रेस कारकरताओं की उपर बुल्डोजर चला कर बदले की कारवाही कर रहे हैं आज पेट्रोल और डीजल की जो मोदी जी 2013-2014 में और शिवराज जी साइकल में जाया करते थे, आज इस पर चुप है, आज केवल गोशनाओं की फैक्टरी, आश्वासन की फैक्टरी की कारखाने खोले हुए, हमारा किसाम, अगर हम तुलना करें, खाद और बीज की भाव में, आज के भाव, पिछले साल के भाव, और चार साल पहले बेव, बीज खाद की मेंगाई हों, आज किसान तरसते, नवजवान तरसते, आज छोटा वेपारी तरसते, आर्थिक कतिविदी जिसको कहते है, इकोनो करेंसी जो अजय को अजय की दिनली में बैठके, भोपाल और फिर में बैठके, फयक्ति हो ने सकते हैं, और चिड़ायों हों नहीं सकते हैं तो मेंगर्शिबेर से होने वाले हैं ति ini की जो सब बात सामने अजाएदी के दिल्ली में बैटके, बोपाल और शेहर में बैटके, बंबई में बैटके, बैंगलोर में बैटके, देश की बात करने वाले जो लोग हैं, जो देश के कस्बे और गाउं नहीं समझते हैं, ये, इस पर, कॉंग्रेस जन के गरों पर बुल्डोजर चलाओ, मैंने शुरू किया था, माफिय माफिया के खिलाओ, मैंने चाहता था कि मद्द्देश की पैचान माफिया से, ये माफिया के खिलाओ बुल्डोजर नहीं चला रहे हैं, ये, शुब का युद जो मैंने शुब किया था, इस पर कुछ भी बोल रहे हैं, आज पूरी मिनावटी, हर चीज में मिलावटी, ये सब हमारे साथ, हमने इसका अभ्यार शुरू किया, किसी ना किसी तरह हैं, इनकी आँख और कान खोले जाएं, मूँ तो खुला हुआ हैं, मूँ चलाना जानते हैं, पर आँख और कान बंते हैं, ये हमारे अभ्यार का लग्शा है लेखेमा Hammond कान टीजर खुला खूर। Geitman International School always thinks different and strives to bring more innovation in the pedagogy and grooms the children to face the challenges of the world. We do believe that education is a unique blend of classrooms and playgrounds, of listening and talking, of academic and co-curricular activities, Indian methodology and western methods and of course fun as well as discipline GIS is celebration of knowledge, eco-friendly, interactive, technology-friendly, vision-oriented, motivating, a very light and organic place.